हेलो फ्रेंड्स, मैं सरोज पचार आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की वीडियो में हम मोहनलाल सुखाड़िया विश्वविद्यालय उदयपुर के पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम का हिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर सोल्व करेंगे। तो इसके पहले पचास क्वेश्चन हमने पिछली वीडियो में सोल्व कर लिए थे, आगे के क्वेश्चन इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मुगल सम्राट औरंगजेब की मृत्यु किस स्थान पर हुई थी? तो ये हुई थी ऑप्शन सी, अहमदनगर में। अगला क्वेश्चन है, मजहरनामा को सम्राट अकबर द्वारा कब प्रचारित किया गया था? ये किया गया था ऑप्शन डी 1579 ईस्वी में। और मजहरनामा का जो प्रारूप है वो शेख मुबारक ने तैयार किया था। अगला क्वेश्चन है, सूरदास निम्नलिखित में से किस मुगल शासक का समकालीन था? तो सूरदास जो हैं वो अकबर के समकालीन थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब ने किस सिख गुरु को फांसी दी थी? तो औरंगजेब ने जो है वो तेग बहादुर को फांसी दी थी। तेग बहादुर ने औरंगजेब की धार्मिक नीतियों का विरोध किया। इस पर औरंगजेब ने इन्हें बंदी बनाकर इस्लाम स्वीकारने को कहा और मना करने पर मृत्युदंड दे दिया। अगला क्वेश्चन है, तिलक स्वराज फंड की घोषणा की गई थी? तो ये की गई थी ऑप्शन ए महात्मा गांधी द्वारा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित पत्रिकाओं समाचार पत्रों को उनके लेखक और संपादक से मिलाइए। सूची एक में पत्रिकाओं के नाम दिए गए हैं, व सूची दो में उनके लेखकों के। तो ऑप्शन वन जो बॉम्बे क्रॉनिकल है वो है ऑप्शन सी फिरोज शाह मेहता का। कॉमरेड जो है वो है मोहम्मद अली, ऑप्शन डी। उसके बाद इंडिपेंडेंट मोतीलाल नेहरू और सोम प्रकाश जो है वो है ईश्वर चंद्र विद्यासागर का। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, किसने भारत क्रिस क्रिप्स मिशन के द्वितीय विश्व युद्ध के बाद भारत की संप्रभुता का प्रस्ताव दिवालिया होने वाले बैंक का उत्तर दिनांकित चेक करार दिया था? तो ये दिया था महात्मा गांधी ने, ऑप्शन बी। क्रिप्स जो है वो 22 मार्च 1942 को भारत पहुंचा तथा अपना प्रस्ताव 25 मार्च को भारतीय नेताओं के सामने रखा और 29 मार्च को जनता के सामने रखा। कांग्रेस, मुस्लिम लीग व अन्य सभी दलों ने क्रिप्स प्रस्तावों की अलग-अलग कारणों से आलोचना की और महात्मा गांधी ने इसे दिवालिया होने वाले बैंक का उत्तर दिनांकित चेक कहा। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित ऐतिहासिक घटनाओं को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें जो सबसे पहले है जो घटना हुई थी वो हुई थी ऑप्शन टू चंपारण सत्याग्रह, उसके बाद रोलेट एक्ट, उसके बाद जलियांवाला हत्याकांड और लास्ट में जो है वो खिलाफत आंदोलन। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन है, अभिकथन ए, होम रूल आंदोलन ने परिषदों द्वारा सरकार की स्थापना की मांग रखी, जिसके सदस्य ब्रिटिन, ब्रिटिश क्राउन द्वारा नामित किए जाएँगे। तो ये कथन गलत है। कारण आर, होम रूल आंदोलन का उद्देश्य था ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन रहते हुए संवैधानिक तरीके से स्वशासन को प्राप्त किया जाए। ये कथन सही है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन फोर, ए गलत है परंतु आर सही है। अगला क्वेश्चन है, बॉम्बे में शाही नौसेना विद्रोह की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हुई थी ऑप्शन डी 18 फरवरी 1946 ईस्वी को। इस समय 1100 नाविकों ने नस्लवादी भेदभाव और खराब भोजन के प्रतिवाद में जो है वो हड़ताल कर दी थी। उनकी एक मांग यह भी थी कि नाविक बी सी दत्त को, जिसे जहाज़ों की दीवारों पर भारत छोड़ो लिखने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया था, रिहा किया जाए। अगला जो क्वेश्चन है वो है निम्न में से कौन सा युग्म सही है? इसमें जो सही है वह है ऑप्शन डी अल हिलाल अबुल कलाम आज़ाद। इसके अलावा जो इंडियन मिरर है ये है देवेंद्र नाथ टैगोर का, अनहैप्पी इंडिया लाला लाजपत राय, और जो अभ्युदय है वो है मदन मोहन मालवीय का। अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्न में से कौन सा कथन प्रथम अंग्रेजी समाचार पत्र के संदर्भ में सत्य है? ऑप्शन वन, समाचार पत्र प्रकाशित करने वाले प्रथम भारतीय गंगाधर भट्टाचार्य थे, तो ये सत्य कथन है। ऑप्शन टू, गंगाधर भट्टाचार्य ने सर्वप्रथम साप्ताहिक समाचार पत्र बंगाल गजट का प्रकाशन किया था, ये भी सही है। ऑप्शन सी, बंगाल गजट नामक समाचार पत्र का प्रकाश जे, प्रकाशन जेम्स ऑगस्टस हिक्की ने 1816 ईस्वी में किया था, तो ये कथन गलत है। 1816 में जो है वो गंगाधर भट्टाचार्य ने किया था, जबकि जेम्स ऑगस्टस हिक्की ने 1780 ईस्वी में किया था। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन टू, केवल एक व दो सही है। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेज और बर्मा के बीच यांडबू की संधि संपन्न हुई थी, तो ये हुई थी ऑप्शन वन, 24 जनवरी 1826 ईस्वी को। यांडबू की जो संधि है वो प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध में बर्मा की पराजय के बाद हुई थी। इस संधि पर 24 फरवरी 1826 को हस्ताक्षर हुए और यह संधि बर्मा की राजधानी आवा से 80 किलोमीटर दूर यांडबू नामक गांव में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, किसने भूमिज विद्रोह का नेतृत्व किया था? तो भूमिज विद्रोह का जो नेतृत्व किया था वो किया था गंगा नारायण सिंह ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। भूमिज विद्रोह तत्कालीन बंगाल राज्य के मिदनापुर जिले के डालभूम और महल क्षेत्र में स्थित आदिवासियों द्वारा 1832 से 33 ईस्वी के दौरान किया गया था और इसका जो नेतृत्व है वो गंगा नारायण सिंह ने किया था। अगला क्वेश्चन है, विलियम बेंटिक द्वारा सदर दीवानी व सदर निजामत अदालत स्थापित की गई थी। तो ये की गई थी ऑप्शन टू इलाहाबाद में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्म में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो इसमें जो सही सुमेलित है वो है ऑप्शन डी देवेंद्र नाथ टैगोर तत्वबोधिनी सभा। इसके अलावा सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी है, ये है गोपाल कृष्ण गोखले का। आत्मीय सभा जो है राजा राममोहन राय, और जो प्रार्थना समाज है वो है आत्माराम पांडुरंग। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्म में से कौन सा सुमेलित नहीं है? Option A V D Savarkar प्रथम स्वातंत्र्य संग्राम, ये सही है। Option B T R Holmes history of Indian mutiny, ये भी सही है। Option C S N Sen भारतीय स्वतंत्रता संघ का इतिहास, ये कथन गलत है। एस एन सेन की जो बुक है वो है 1857, तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी। और option D R C Majumdar British paramountcy and Indian renaissance, ये भी सही है। तो अगला क्वेश्चन है, सम्मति आयु अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे ने कन्याओं के कन्याओं के विवाह की आयु कितनी निर्धारित की थी? तो ये की थी बारह वर्ष। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। और जो तिलक हैं उन्होंने इसका विरोध किया था। तो अगला क्वेश्चन है, जब राज्यों को क्रमानुसार कीजिए जिनका, इन राज्यों को क्रमानुसार कीजिए जिनका विलय लॉर्ड डलहौजी ने विलय नीति के अधीन किया था। तो इसमें जो सबसे पहले किया था वो किया था सतारा को, उसके बाद संबलपुर, उसके बाद उदयपुर और लास्ट में झांसी को। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर होगा वो है ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है, भारत में पुर्तगीज, इंग्लिश, डच तथा फ्रेंच के आगमन के पश्चात खेतु खेती शुरू की गई थी। तो ये की गई थी ऑप्शन डी तंबाकू, टमाटर, लाल मिर्च की तथा मक्का की। अगला क्वेश्चन है, ड्रेन ऑफ वेल्थ की अवधारणा किसने प्रस्तुत की थी? तो ये अवधारणा प्रस्तुत की थी दादा भाई नौरोजी ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को काल क्रमानुसार लिखें। ऑप्शन वन साइमन कमीशन जो कि उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में आया था। ऑप्शन टू भारतीय औद्योगिक आयोग 1916 ईस्वी में। तो इसके अकॉर्डिंग जो ऑप्शन टू सबसे पहला आना आनी चाहिए वो जो है वो किसी ऑप्शन में नहीं है, तो ये क्वेश्चन हम छोड़ देते हैं, इसका कोई भी ऑप्शन जो है वो सही नहीं है। अगला क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय कौन था? तो इनमें से जो यहूदी वायसराय था वो था option B Lord Reading. Lord Reading का टाइम पीरियड 1921 से 1926 ईस्वी तक था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने भारत में मार्क्सवादी लेखन की शुरुआत की थी? तो मार्क्सवादी लेखन की शुरुआत की थी option D D D Kosambi ने। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे अंडमान की सेलुलर जेल में निर्वासित किया गया था? तो ये किया गया था option D V D Savarkar को। वी डी सावरकर को जो है वो अंडमान की सेलुलर जेल में निर्वासित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, मित्र मेला नामक क्रांतिकारी संगठन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये की गई थी option D V D Savarkar अर्थात विनायक दामोदर सावरकर के द्वारा। सावरकर ने जो है वो 1900 ईस्वी में मित्र मेला नामक समूह बनाया था। चार वर्ष बाद यही संगठन अभिनव भारत सोसाइटी के नाम से सामने आया। अगला क्वेश्चन है, ईसाई मिशनरियों ने भारत में पहला मुद्रणालय कहाँ स्थापित किया था? तो ये किया था ऑप्शन ए बम्बई में। अगला क्वेश्चन है, सत्यशोधक समाज का गठन किसके द्वारा किया गया था? सत्यशोधक समाज का जो गठन किया गया था वो ज्योतिबा फुले के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, किसने तिलक को भारतीय अशांति का पिता कहा है? तो तिलक को जो अशांति का पिता कहा था वो कहा था वेलेंटाइन सिरोल ने। अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों के बीच तृतीय कर्नाटक युद्ध किस दौरान हुआ? तो ये हुआ था ऑप्शन डी सत्रह सौ छप्पन ईस्वी से सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। और इस युद्ध का जो तात्कालिक कारण था वो क्लाइव तथा एडमिरल वॉटसन द्वारा बंगाल में स्थित चंद्रनगर पर अधिकार करना था। अगला क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध में ब्रिटिश सैनिकों की कमान किसके हाथों में थी? तो ये थी मुनरो के हाथों में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो महारानी विक्टोरिया की जो उद्घोषणा हुई थी वो हुई थी कैनिंग के समय में, ऑप्शन बी। भारत का सांख्यिकीय सर्वेक्षण ये किया गया था मेयो के टाइम पीरियड में, और स्ट्रेची आयोग जो है वो लिटन के काल में, और वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को भंग करना ये रिपन के काल में। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, भारत में कब पहला औद्योगिक आयोग का गठन किया गया था? ये किया गया था 1916 ईस्वी में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत में द्वैध शासन की स्थापना की गई थी, तो ये की गई थी ऑप्शन सी 1919 के अधिनियम द्वारा। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के विभाजन 1905 को समाप्त कर दिया गया था, तो इसे समाप्त किया गया था ऑप्शन सी 1911 में लॉर्ड हार्डिंग द्वारा। दिसंबर 1911 में ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम और महारानी मैरी भारत आए थे और उनके स्वागत के लिए दिल्ली में दरबार का आयोजन किया गया। दिल्ली दरबार में 12 दिसंबर 1911 को बंगाल विभाजन रद्द करने की घोषणा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, बैथ्यून बालिका विद्यालय कलकत्ता की स्थापना हुई थी, तो ये हुई थी ऑप्शन डी अठारह सौ उनचास ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति का मुख्य संगठनकर्ता था, तो वो था कुंवर सिंह। ऑप्शन ए जो है इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, चैम्बर ऑफ प्रिंसेस के प्रथम चांसलर थे, इसके जो प्रथम चांसलर थे वो थे महाराजा गंगा सिंह। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इतिहास में वस्तुनिष्ठता क्या है? तो ये है ऑप्शन वन तथ्यात्मकता। अगला क्वेश्चन है, इतिहास की भौतिकवादी अवधारणा को किसने प्रस्तुत किया था? तो भौतिकवादी अवधारणा को प्रस्तुत किया था मार्क्स ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जोनाथन स्पेंस ने लिखा, तो उन्होंने लिखा था आधुनिक चीन की खोज। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अनुसंधान हेतु कौन प्राथमिक डेटा का स्रोत हो सकता है? तो जो प्राथमिक डेटा का स्रोत हो सकता है वो है सर्वेक्षण। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा में अनुसंधान का उद्देश्य क्या है? तो अनुसंधान का जो उद्देश्य है वो है ऑप्शन ए व्यक्तिगत विकास में मदद करना। अगला क्वेश्चन है, रिसोर्गिमेंटो अखबार के संपादक कौन थे? इसके जो संपादक थे वो थे ऑप्शन सी काउंट काउर। अगला क्वेश्चन है, वर्साय की संधि किस वर्ष हस्ताक्षरित हुई थी? तो ये हुई थी 1919 ईस्वी में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, टर्की के साथ प्रथम विश्व युद्ध के बाद कौन सी संधि हस्ताक्षरित हुई थी? तो ये हुई थी ऑप्शन बी, सेवरे की संधि। अगला क्वेश्चन है, रूस में जेम्स्तवो क्या था? तो जेम्स्तवो जो है वो स्थानीय प्रशासनिक संस्था थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, न्यू डील किसके द्वारा दी गई थी? ये दी गई थी ऑप्शन ए फ्रैंकलिन रूजवेल्ट के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, ओलैंड विवाद 1920 जिसे लीग ऑफ नेशंस के द्वारा सुलझाया गया, किन दो देशों के बीच विवादित था? यह विवादित था ऑप्शन बी फिनलैंड और स्वीडन के मध्य। अगला क्वेश्चन है 1933 में लीग ऑफ नेशंस की आर्थिक संकट के समाधान के लिए सभा हुई थी, तो ये हुई थी लंदन में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। तो इसी के साथ जो है आज का पेपर कंप्लीट होता है। धन्यवाद।